नमस्कार, अपने पूर्व वीडियो में हम लोग ने चर्चा किया था कि सरीर पे काले निले निशान से निजात कैसे पाएं इस पे पूरे भारतवर से लगवग तीन लाख लोगों ने काफी प्रस्न किये हैं और जो हमसे दूर हैं उन लोगों ने इस से उपाए के लिए हमसे प्रस्न पूछे हैं आईए नचत्र जोतिस केंदर के आचारे पंडी धरंजय पांडे जी से पूछते हैं कि इसका सरलतम उपाए क्या है आचारे जी नमोराखवाय, नमस्कार लगबग तीन माँ पहले हम लोग एक विशेश वीडियो बनाये थे जिसमें सत्रत प्रसत महिलाओं को पैर, बाह, पीठ, पे, काले वा नीले नत्रंग का निसान पढ़ने के बाद पूरे सरीर में दर्द, एठन वा तमाम तरह की दिक्कते शुरू हो जाती हैं जिसका उपाय किसी भी आयरुवेद, एलोपेथ या होमियोपेथ में नहीं है इसका उपाय केवल अध्धात्म में ही है क्योंकि चाहें जो कोई कितना भी अपनी बाते कर ले यह किसी बिमारी का लक्षन नहीं होता है नहीं किसी बिटामिन्स के कम होने की लग्षान है अध्धात बहुत गुड़ भी से है इस पे पारपाना इतना आशान नहीं है यह संसार रहस्यों से भरा हुआ है और हम रहस्य के एक कदम से आगे नहीं बढ़ पाए है तमाम तरह के दुनिया में मशीने लगी यंत्र बने की रहस्यों के बारे में जान ले पर आदमी कुछ पक तो आगे बढ़ा उसके बाद नहीं बढ़ पाया इसी तरह का एक रहस्य है एक नाकारात्मक उर्जा है जिसके चलते हमारे मा बहनों को या किसी किसी पुरुसों को भी इस तरह की समस्य का नजात मिलता है और यदि यह लंबे समय तक होता रहा तो वह मानसिक बिमार हो जाती है महिला है उनके अंदर बिटामिन B12 और हीमोग्लूमीन के निरंतर कम्य होने लगती है और वो सक्ति हिन हो जाती है तो जो हम से बहुत दूर है उनके लिए मैं कि उसकुछ सुक्षतम उपाय बता रहा हूँ कुछ लोगों के लिए जो बिशेश पीरित हैं और बहुत कम समय में से हैं उनका उपाय सिद्धासगर काम करेगा और आप नियाद पा जाएंगे परन्तो यदि आप लंबे समय तीन साल से पहले से आपको इस समस्या से परिशानी है आप मेरे निजी नंबर पर संपर्ख करके इसका उपाय या इसके लिए कुछ बिशेश आउशदी या यंत्र तयार किये जाते हैं जिससे आप में याद पा सकते हैं इसका सत्य प्रत्त गारंटी है तो मैं कुछ उपाय बता रहा हूं जो तीन वर्ष के पहले से अंदर लोग जो परिशान है उनको इससे आराम मिल सकता है आप यदि पैर में, कमर में, घुटने से उपर, कमर से नीचे या पीठ में या दोनों बाजुमें पर नीली, काली या लाल रंग के निशान पढ़ जाते हैं तो बाजार से तूतिया लाएं रविवार या मंगलवार के दिन जिसको नीला ठोथा भी कहते हैं तूतिया को आप सरसो के निकाले हुए तेल में यानि मसीन से निकाले हुए वरिजिनल सरसो के तेल में पका लें और नित्य राथ को अपने पैर के तलवे में लगाके 21 जिन तक सोएं आप तुरंत इससे निजात पा जाएंगे दूसरा उपाय है तुलसी के साथ पत्ते काली तुलसी के साथ पत्ते और साथ छोटी गोलमिज जिसे हम मसाले में प्रयोग मिलाते हैं इन दोनों को किसी सफेद या काले सूती कपड़े में बांद करके रात को सोते समय बाएं या दाहिने बाजू में बांद के सोएं लगातार या एक माह करने से तीन साल के अंदर जिन माबहन भाईयों पीडा हो रही है उनको इससे निजात मिल लाएगा तीसरा यदि आप पीले निशान का पढ़ने के बाद कमर से नीचे दर्द पूरे सरी में सक्ती भीहिंता वह काफी मानसिक विकारता आती है तो साथ तुज़्जी के पत्ते लें गंगाजल लें और एक छोटी से कटोरी में रख लें हशुवा असनान के बाद हनुमान्च अलिशा का एक चौपाई है दीन दयाल बिरुदसम भारी अहर हुनात ममसंकट भारी कटोरे में लेकरके उसे 21 बारे स्पंत्र को पढ़ें और तुलसी पत्र को चबा करके खालें और गंगाजल को पी जाएं यह नित्य करने से भी आपको सिग्रता सिग्र निजात मिल जाएगा तीन साल से प्राचिन या पहले से जिनको इस समस्या से काफी कर सित हैं मेरे निजी मुबाइल नंबर 9838697226 पर काल करके और समधान या इससे निजात पाने का एक पैकेट बनता है जिसमें यंत्र कुछ खाते समगरी वा कुछ शरीर पे लेप की समगरी दी जाती है जिससे आप एक हफ्ते के अंदर अचुक लाभ मिलेगा परन्तु यह अस्मरण रहे कि पहले फून करके बात करने का समगरी ले लें आप चाहें कि तुरंत फून से बात हो जाए तो यह अथ्वासा मुश्किल है पहले फून करके समय लें कि कब बात करें उसके बाद आपकी समस्या सुन करके उसका समधान कर दिया जाएगा नमू रागवाई जै माता दे